चूँकि हम यहाँ विश्वविद्यालय में है, कहा जाता है कि हमारे सब प्राचीन ग्रंथ थे, वो श्रवण परंपरा में आते थे, बोलकर। चूँकि लिखना आता नहीं था लोगों को, इसलिए वो श्रवण परंपरा में चलते थे। सुन सुना के। ये बताइए, हमने नक्षत्रों तक की गणना कर ली और इतनी अप्रोप्रिएट गणना की कि आज तक हमारा पंचांग सही है और हमें लिखना नहीं आता था। वास्तविकता यह है कि हमारी जो सामर्थ्य थी वो इतनी आगे हो चुकी थी कि वहाँ पर लिखने की आवश्यकता नहीं रह जाती थी। अब एक छोटा सा उदाहरण आपको बताता हूँ। चूँकि जिन भाषाओं में मात्रा पाई नहीं होती, अब यह बताइए, छोटी ई और बड़ी ई, आप लिख के समझा सकते हैं किसी को? बोल के ही समझा सकते हैं। इसीलिए हमारे यहाँ स्वर का महत्व था। हमारे यहाँ वैसी भाषाएँ थीं जिनको कि आप एक रिदम में ही बोल सकते हैं, इसके लिए बोलने की आवश्यकता थी, सिर्फ़ और सिर्फ़ लिखने से नहीं। अब जैसे उदाहरण के लिए शिव तांडव स्त्रोत में कहता ना, जटाटवी गलत ज्वल प्रवाह पावित स्थले गले लंबे लंबिताम भुजंग तुंग मालिकाम आगे डमट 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 निदाद डमर वयम चकार चंड तांडव तनोतना शिवा शिवम। अब ये डमट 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 लिख के बता पाएँगे ना। अब चूँकि वो उनको समझ में नहीं आता था, इसलिए उन्होंने कहा, जिन भाषाओं में मात्रा पाई होती नहीं थी तो उन्हें स्वर, आरोह और अवरोह का ज्ञान नहीं था। इस कारण से उनके मन में बात आई। उदाहरण के लिए एक और उदाहरण देता हूँ। हम सब पढ़ते हैं कि जो प्लैनेट्स की बात हुई तो सबसे पहले प्लैनेट्स, नौ प्लैनेट्स किसने खोजे? केपलर ने। Kepler's law of planetary motion जिन्होंने विज्ञान पढ़ा है, सबने पढ़ा होगा। नौ ग्रह सबसे पहले प्लैनेट बताए केपलर ने। ठीक है? अभी बताइए, पूजा के समय पढ़े हैं ना, ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूमि सुतो बुधश और गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतु सर्वे ग्रहा शांति करो भवंतु। ये केपलर बताएँ, पंडित जी बताएँ? और इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि भूमि सुत मंगल को कहा गया, ये तो साइंस को अब पता चला कि एक थ्योरी है कि अर्थ से कभी बिलियंस ऑफ़ ईयर्स पहले एक टुकड़ा अलग हुआ, वो जाके मंगल बना और भूमि सुत यानी भूमि का पुत्र मंगल को उसी जमाने में कहा जा रहा है। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक परिवर्तन की आवश्यकता है, इसीलिए जो नई एजुकेशन पॉलिसी लाई गई, उसमें रिसर्च पर भी ध्यान दिया जाएगा, इंडियननेस पर भी ध्यान दिया जाएगा, और एक हर व्यक्ति को अलग अलग स्तर के ऊपर आगे जाने पर भी, जैसे।